आपको ए इज टू बी दिया है one is to two, B is to C दिया है three is to four, and C is to D is given to you is two is to three. Okay, और and D is to E is given to you three is to four. You have to find B is to E. Find, find it fast. अच्छा यहाँ देख लो, ओके, इसको आप चाहो तो एक लाइन में भी कर सकते हो। हमेशा जब भी आपको फाइनली आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है बी इज टू ई, लेकिन आपने पहले पूरा निकालना पड़ेगा ratio A is to B is to C is to D is to E, पूरा निकालना पड़ेगा और तब आप बी और ई को लेंगे, ठीक है। तो इसको किस तरीके से करेंगे? अच्छा, आपको ए इज टू बी कितना दिया है, वन इज टू टू, और साथ में बी इज टू सी कितना दिया है, थ्री इज टू फोर। तो सबसे पहले हम लोग इन दो रेशियोज को विल ट्राई टू मर्ज। पहले आप ए इज टू बी और बी इज टू सी को मर्ज करो। मर्ज करने का तरीका क्या है, कॉमन देखो, कॉमन क्या है, इसका बी कितना है टू और इसका बी कितना है थ्री, ठीक है। तो आप क्या करो, दोनों रेशियोज के, दोनों रेशियोज को आप एक दूसरे के जो ऑपोजिट बी है उससे मल्टीप्लाई करो ताकि वो बी सेम आ जाए, ठीक है। ओके, तो यहाँ से अगर हम मर्ज करेंगे तो यहाँ का बी थ्री है, I will multiply this ratio by three, और वहाँ का बी टू है तो I will multiply by two, ठीक है, ताकि बी को मैं मर्ज कर सकूँ। तो यहाँ पर आ जाएगा A is to B will going to be three is to six और B is to C here will going to be six is to eight. तो यहाँ से अब आप बी और बी को मर्ज कर सकते हो क्योंकि उनकी वैल्यू सेम आ चुकी है। So therefore A is to B is to C will going to become three is to six is to eight, ठीक है। इसका एक शॉर्टकट भी है, पहले मैं आपको ये बता दूं। अब A is to B is to C आ गया, अब आप इसको सी इज टू डी के साथ मर्ज करो, फिर आप इसको डी इज टू ई के साथ मर्ज करो, और मर्ज करोगे then you will get your answer, और and then finally you have to what, you have to calculate B is to E, ठीक है। अच्छा, तो A is to B is to C कितना आया, A is to B is to C कितना आ गया, three is to six is to eight, और इसके साथ में सी इज टू डी अब लूँगा, ठीक है। अब मुझे क्योंकि C is to D compare करना है ना, ओके ठीक है। अच्छा, सी इज टू डी दिया है two is to three, okay. तो यहाँ पर अब आपने क्या करना है, अब दोनों में सेम क्या है, यहाँ पर सी है, सी इसका एट है, यहाँ पर सी कितना है टू है, ठीक है। तो इन इनके मल्टीप्लिकेशन से, क्योंकि अगर, अगर हमें दोनों के सी को सेम बनाना है, so I multiply this ratio by eight, I multiply this ratio by two, तो यहाँ से A is to B is to C कितना जाएगा, six is to twelve is to sixteen, और यहाँ पर सी इज टू डी कितना जाएगा, sixteen is to twenty four. Now you can merge. अब आप A is to B is to C is to D को मर्ज कर सकते हैं। इसका मैंने बेसिक भी आपको बता रखा है, ठीक है, और लेक्चर्स आप देखिएगा जो बच-, जिन बच्चों को प्रॉब्लम है, ठीक है। तो six is to twelve is to sixteen is to twenty four सब मर्ज हो चुके हैं। अब इसको मर्ज करो आप डी इज टू ई के साथ। Okay, so D is to E कितना दिया है क्वेश्चन में देख लेते हैं। Okay, so D is to E दिया है, अ, थ्री इज टू फोर, ठीक है। अब फाइनली थ्री इज टू फोर को हम लोग मर्ज करेंगे, थ्री इज टू फोर, ठीक है। तो अब कॉमन क्या आ रहा है, अब कॉमन आ रहा है D. Okay, now D is common, तो इसका डी है ट्वेंटी फोर और इसका डी है थ्री, ठीक है। तो बस इससे हम लोग मल्टीप्लाई कर लेंगे। ओके, तो यहाँ से मैं क्या मल्टीप्लाई करूँगा, यहाँ पर इंटू थ्री करूँगा और यहाँ पर इंटू ट्वेंटी फोर करूँगा। ओके, और मुझे फाइनली क्या निकालना है, मुझे फाइनली निकालना है बी इज टू ई ना, हाँ बी इज टू ई। तो अब आप डायरेक्टली बी और ई को देखिए बस, इसका बी कितना है ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व इंटू थ्री। मैं डायरेक्टली बी इज टू ई निकाल रहा हूँ फाइनली, इज इक्वल टू, अच्छा ई क्या है यहाँ पर, ई यहाँ पर हो जाएगा four into twenty four, four into twenty four, ठीक है। मैंने सिर्फ बी इज टू ई लिया है। ओके, बस इन रेशियोज को सॉल्व करो, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा, ठीक है। So B is to E will going to be three is to eight, three is to eight is the answer.